नमस्कार दोस्तों, क्या भारत, Japan और South korea मिलकर सबसे बेहतरीन फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बना सकते हैं? भारत अगर F-15 के लेटेस्ट वेरिएंट को लेता है तो फायदे ज्यादा होंगे या नुकसान ज्यादा? mig25 में ऐसा क्या खास था कि भारतीय पायलट जानबूझकर इसकी मौजूदगी Pakistan में दर्ज करवा देते थे? brahmos 2 का क्या स्टेटस है? क्या S350 जिसमें AESA radar लगा है, जो सस्ता भी है, उसे S400 की जगह खरीदा जाना चाहिए था? इसी तरह के आपके काफी सारे सवालों के जवाब मैं ढूंढ कर लाया हूं इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका Amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। स्काई सोनू जी का एक सवाल जिसमें वो कहते हैं कि S350 with ASA radar is better and cheaper than S400, should India buy S350? Sky Sonu ji, 2019 में S350 की कुछ यूनिट्स को ऑपरेटिव किए जाने की खबरें आई थी। S350 missile system के द्वारा पुराने रशियन एयर डिफेंस सिस्टम को रिप्लेस किया जा रहा है। S350 को रशिया और South korea मिलकर बना रहे थे, लेकिन फिर कुछ इश्यूज आ गए जिस कारण अब पूरी तरह से यह एक रशियन सिस्टम ही कहलाता है। इसमें बेटर टारगेट डिटेक्शन के लिए ASA यानी कि active electronically scanned array radar इस्तेमाल किया गया है। S350 में 12 लॉन्चर्स का एक सेट होता है जिसे एक 8x8 truck के ऊपर माउंट किया जाता है। इसे आसानी से कहीं भी डिप्लॉय किया जा सकता है। इस एयर डिफेंस सिस्टम में 9M96 surface to air missile को इस्तेमाल किया जाता है, जो S400 air defence system में भी इस्तेमाल होती है। यहां तक तो सब ठीक है, लेकिन क्या इसे S400 से कंपेयर किया जा सकता है? तो जवाब है बिग नो। S350 की मिसाइल्स भले ही 60G के ग्रेविटेशनल पुल वाले मैन्यूवर्स कर सकती हैं और इसी कारण इसकी एक्यूरेसी फाइटर जेट्स, ड्रोन्स व हेलीकॉप्टर्स आदि के खिलाफ काफी अच्छी है, लेकिन जैसे S400 को एक 400 किलोमीटर रेंज का एयर डिफेंस सिस्टम माना जाता है, उसी तरह से S350 की रेंज 350 किलोमीटर नहीं है, बल्कि यह मात्र 120 किलोमीटर तक है। जहां S400 में कई हाई पावर रडार्स का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल होता है, जिसे यह 600 किलोमीटर दूर से ही अपने टारगेट को ट्रैक करना शुरू कर देता है, तो वहीं S350 में ट्रैकिंग रेंज 200 किलोमीटर तक ही सीमित है। S400 में कई अलग अलग तरह की मिसाइल्स का इस्तेमाल होता है। इसकी कुछ मिसाइल्स 17,000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी हासिल कर सकती हैं, तो वहीं S350 की मिसाइल्स अधिकतम 6500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड ही पकड़ पाती हैं। S350 एक शॉर्ट टू मीडियम रेंज का एयर डिफेंस सिस्टम है, जबकि S400 एक वेरी लॉन्ग रेंज का एयर डिफेंस सिस्टम है जो स्टेल्थी फाइटर जेट्स और यहां तक कि hypersonic मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर सकता है।
अगला सवाल किशन कुमार जी का है। किशन जी mig25 के बारे में जानना चाहते हैं। mig25 को रशिया ने बनाया था, उसे भारत ने भी खरीदा था और इसकी खास बात यह रही कि जहां कोई भी भारतीय फाइटर जेट जब पाकिस्तानी एयर स्पेस में जाता है तो पूरी कोशिश करता है कि उसे डिटेक्ट ना किया जा सके, लेकिन दूसरी ओर mig25 भी था जिसके पायलट ने जानबूझकर इसे पाकिस्तान में ध्वनि से तेज स्पीड पर चलाया, जिससे सोनिक बूम उत्पन्न हुई। यह एक बहुत तेज आवाज होती है जो खिड़कियों के शीशे तक तोड़ देती है। उस mig25 में मौजूद भारतीय पायलट का मकसद सिर्फ यह बताना था कि मैं यहां तुम्हारे एयर स्पेस में मौजूद हूं, निगरानी के लिए फोटोग्राफ्स भी ले रहा हूं, लेकिन मुझे कोई नहीं पकड़ पाएगा। ऐसा इसलिए हो सका क्योंकि mig25 आज तक का बना सबसे तेज फाइटर जेट था जो इंटरसेप्टर व निगरानी के मिशंस को अंजाम दे सकता था। इसकी मैक्सिमम स्पीड 3500 किलोमीटर पर आवर की थी। इसके मुकाबले आज के भी ज्यादातर फाइटर जेट मात्र 2000 से लेकर 2500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड ही हासिल कर पाते हैं। लेकिन सिर्फ स्पीड ही नहीं, इसकी बहुत ऊंचाई तक जाने की काबिलियत भी इसे दुश्मन की हर तरह की मिसाइलों से बचा लेती थी। जहां मौजूदा समय में फाइटर जेट्स मात्र 50,000 से लेकर 60,000 फीट तक ही उड़ पाते हैं, तो वहीं mig25 के नाम 1,23,500 फीट तक उड़ने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। इस रिकॉर्ड को आज तक भी कोई फाइटर जेट नहीं तोड़ पाया। हालांकि अमेरिका ने भी SR-71 नाम का एयरक्राफ्ट इसी तरह की निगरानी के रोल के लिए बनाया था, जो काफी तेज और काफी ऊंचाई तक उड़ सकता था, लेकिन यह एक फाइटर जेट नहीं था। बाद में भारत ने निगरानी के काम के लिए अच्छे सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में लॉन्च कर दिया था, जिस कारण अब mig25 की आवश्यकता नहीं थी, इसलिए इन्हें समय से पहले ही रिटायर कर दिया गया था। अगला सवाल शाश्वत जी का है, जो brahmos 2 की डिटेल्स जानना चाहते हैं। दोस्तों, ब्रह्मोस मिसाइल भारत और रशिया ने मिलकर डेवलप की थी, जो लगभग 3000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड हासिल कर सकती थी। भारत के पास जो ब्रह्मोस थी उसकी रेंज 290 किलोमीटर तक लिमिटेड की गई थी, क्योंकि भारत MTCR group का मेंबर नहीं था। इस कारण 300 किलोमीटर से ज्यादा रेंज वाली मिसाइल्स को भारत के साथ शेयर नहीं किया जा सकता था। हालांकि अब भारत इस MTCR group का हिस्सा है और हमारे इंजीनियर्स ने ब्रह्मोस की रेंज पहले 450 किलोमीटर तक की और अब इसे 600 किलोमीटर तक पहुंचा दिया है। भारतीय इंजीनियर्स ने ब्रह्मोस का एयर वर्जन व शिप लॉन्च्ड वर्जन भी तैयार कर लिया। इसी तरीके से रशिया और भारत को मिलकर brahmos 2 को बनाना था, जिसकी स्पीड मैक 7 यानी लगभग 8500 किलोमीटर पर आवर तक होती।
लेकिन रशिया ने इस डेवलपमेंट में ज्यादा सहयोग नहीं किया और इसकी डेडलाइन 2012 फिर 2017 तक बढ़ाई जाती रही और अब नई डेडलाइन 2022 बताई जा रही है। यानी हम ये समझ सकते हैं कि फिलहाल brahmos 2 दूर दूर तक नजर नहीं आ रही है। रशिया ने किंजल, एवनगार्ड व जिरकोन hypersonic मिसाइल्स तैयार कर ली हैं और हो सकता है भविष्य में भारत रशिया से जिरकोन मिसाइल खरीदकर hypersonic सेगमेंट में शुरुआत कर ले। भारत खुद के hypersonic ग्लाइड व्हीकल पर भी काम कर रहा है, जिसकी टेस्टिंग पिछले वर्ष फेल हो गई थी क्योंकि इस सिस्टम को एक खास ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए जिस मोटर का इस्तेमाल किया गया था वह ठीक से काम नहीं कर सकी। इसी कारण hypersonic ग्लाइड व्हीकल को शुरू ही नहीं किया जा सका। भारत जल्दी ही इन कमियों को दूर करके दोबारा इसकी टेस्टिंग पूरी कर लेगा। दोस्तों, अगला सवाल कृष्णा राठौड़ जी का है। उनका कहना है कि हमें जापान के साथ मिलकर फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बनाना चाहिए। जापान ने अभी F-16 जैसा फाइटर जेट बनाया था, या हमें पहले हमारा ही फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बना लेना चाहिए? कृष्णा जी, आपके सवाल के दो पार्ट हैं। अगर भारत खुद का AMCA fifth generation fighter jet successfully बना लेता है तो इससे अच्छी तो कोई बात हो ही नहीं सकती। amca का एक फुल स्केल मॉडल हमें अगले वर्ष तक देखने को मिल सकता है। हालांकि कई प्रोटोटाइप तैयार करना, उनकी टेस्टिंग करना, डिजाइन में चेंजेस करना, फिर टेस्टिंग करना, फिर सारी टेक्नोलॉजीज को एक एक करके सर्टिफाई करना, इस सारी प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए amca का सीरियल प्रोडक्शन 2030 से पहले शुरू नहीं हो सकता है और उसमें भी अमेरिकन F414 engine ही लगेगा। अब बात करते हैं जापान के साथ पार्टनरशिप में फाइटर जेट बनाने के बारे में। भारत को जापान के साथ ही South korea को भी साथ लेकर एक बेहतरीन फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बनाना चाहिए, ठीक उसी तरीके से जैसे कई यूरोपियन देशों ने मिलकर eurofighter typhoon बना लिया। भारत तेजस MK2 व amca के लिए तैयार की गई टेक्नोलॉजीज व फ्रांस, रशिया व इसराइल से ली गई टेक्नोलॉजीज को इस नए फाइटर जेट में इंटीग्रेट करवाकर इसके डेवलपमेंट फेज को काफी छोटा करवा सकता है। जापान ने XF9 नाम का फाइटर जेट इंजन बना लिया है जो 150 किलो न्यूटन की सर्टिफाइड थ्रस्ट जनरेट करता है और यह F-22 के F-119 engine से छोटा व हल्का भी है। साथ ही जापान अच्छे ASA radar व सिक्योर्ड कम्युनिकेशन लिंक को भी डेवलप कर चुका है। इन सारी टेक्नोलॉजीज को, इंजन को, रडार को एक बेहतरीन फिफ्थ जनरेशन के डिजाइन वाले फाइटर जेट में इंटीग्रेट किया जाएगा। यहां पर हम South korea को भी साथ ले सकते हैं क्योंकि उन्होंने kfx नाम का एक स्टेल्थी फाइटर जेट का प्रोटोटाइप तैयार कर लिया है, जिससे डेवलपमेंट स्टेज और ज्यादा छोटी हो सकती है।
इसके साथ ही तीनों देश यानी कि Japan, South Korea व India काफी बड़ी संख्या में अपनी अपनी एयरफोर्स के लिए इस नए फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को खरीदने की क्षमता रखते हैं, जिससे इस बेहतरीन फाइटर जेट की कीमत भी कम रह सकती है। इसके अलावा तीनों देशों का मेन कंपटीटर चाइना ही है, इसलिए स्पेशल बॉन्डिंग भी रहेगी। आवश्यकता पड़ने पर इंफॉर्मेशन शेयरिंग से लेकर साथ लड़ने व फाइटर जेट्स की इंटरऑपरेबिलिटी को भी सुनिश्चित किया जा सकता है। साथ ही भारत को इंजन टेक्नोलॉजी भी मिल सकती है, जिससे हम ज्यादा पावरफुल कावेरी इंजन बना सकेंगे। दोस्तों, अगला सवाल नरेंद्र अत्री जी का है। उनका कहना है कि F-15X with all its quality we urgently need it for coming future as Rafale started coming and we have to pay the money only for the received aircraft per year. Narendra ji, आपकी बात बिल्कुल सही है। राफेल का पहला बैच जिसमें 4 से 6 फाइटर जेट्स होंगे, ये सभी हमें इसी वर्ष मई के महीने में मिल जाएंगे। साथ ही हम स्टैगर्ड पेमेंट कर रहे हैं, जिससे मौजूदा फाइनेंशियल ईयर पर ज्यादा दबाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम सभी 36 राफेल की पेमेंट एक साथ ना करके सिर्फ उतने ही फाइटर जेट की पेमेंट कर रहे हैं जो उस बैच में मिलेंगे। तो इससे जो पैसा इस फाइनेंशियल ईयर में बच रहा है, अगर उससे हम अमेरिका से F-15 का लेटेस्ट मॉडल यानी कि F-15EX खरीदें तो हमें फायदे क्या होंगे और नुकसान क्या रहेंगे, आइए जानते हैं। F-15 भले ही लगभग 50 वर्ष पुराना फाइटर जेट हो चुका हो, लेकिन जो दबदबा इसने कायम किया ऐसा आज तक किसी फाइटर जेट ने नहीं किया। दुनिया भर में इसने 104:0 का रेशो रखा, यानी दुश्मन के 104 फाइटर जेट्स को गिराया और खुद कभी भी शिकार नहीं बना। जो लेटेस्ट F-15EX America Bharat को ऑफर कर रहा है, उसमें पुराने F-15 के मुकाबले ढेरों बदलाव हैं। इसमें नए F110GE 132 engine लगाए जा रहे हैं और इसी कारण यह लगभग 3000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है। यह स्पीड मौजूदा समय में रशियन MiG-31 के बाद सबसे तेज है। जहां रशियन फाइटर जेट्स की लाइफ लगभग 4000 फ्लाइट आवर्स होती है, तो F-15EX 8000 flight hours की लाइफ के साथ आएगा, यानी अगले 35 से 40 वर्ष तक आसानी से इसे ऑपरेट किया जा सकता है। F-15EX को मिसाइल्स वाला ट्रक भी कहा जा सकता है, क्योंकि यह एक बार में ही 22 M120D व AIM-9X missile को ले जा सकता है, जो मौजूदा हर एक फाइटर जेट से ज्यादा है। इसमें बहुत पावरफुल मिशन कंप्यूटर के अलावा बेहतरीन AN/APG-82 ASA radar लगा है। स्टेल्थी फाइटर जेट्स को ट्रैक करने के लिए IRSC system है। Advanced fly by wire system, advanced helmet mounted display, Superior electronic counter measure system भी मौजूद है, बस इसमें स्टेल्थ मौजूद नहीं है। अब कुछ वो कारण जान लेते हैं जिसके अनुसार F-15EX से भारत को दूर रहना चाहिए। पहला है इसकी कीमत। अमेरिका इसे ज्यादा संख्या में नहीं ले रहा है तो इसके डेवलपमेंट कॉस्ट का ज्यादातर हिस्सा भारत को ही चुकाना पड़ेगा, जिससे इसकी कॉस्ट $100 मिलियन प्रति एयरक्राफ्ट से ज्यादा रहेगी। दूसरा कारण है इसका बड़ा आकार। इसका रडार क्रॉस सेक्शन काफी ज्यादा है। यह हैवीवेट कैटेगरी का फाइटर जेट है जिसे दुश्मन के रडार 300 किलोमीटर दूर से ही आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। ऐसे में अगर यह फाइटर जेट हिमालयन रेंज को पार करके चाइना की तरफ जाता है तो इसे कोई भी अच्छा एयर डिफेंस सिस्टम आसानी से अपना टारगेट बना लेगा। रही बात पाकिस्तान की, तो उनकी एयरफोर्स में मॉडर्न फाइटर जेट्स की संख्या काफी कम है, इसलिए हमें ऐसे काफी सारे हैवीवेट कैटेगरी के फाइटर जेट नहीं चाहिए जो एक साथ 22 मिसाइल्स को कैरी कर सकें। वैसे भी इसी एयर सुपीरियॉरिटी रोल के लिए हमारे पास पहले से लगभग 270 sukhoi 30 MKI मौजूद हैं। ऐसे में और अधिक हैवीवेट कैटेगरी के ही $27,000 flying cost per hour वाले फाइटर जेट लेने से क्या फायदा। जापान अपने पुराने F-15 eagle बेच रहा है, नए F-35 या खुद का 5th generation का फाइटर जेट बना रहा है। ऐसे में इतनी महंगी कीमत के 4th generation के फाइटर जेट्स को लेकर अगले 40 वर्ष तक इन्हें उड़ाते रहने का कोई फायदा नहीं है। साथ ही एंड यूजर एग्रीमेंट के नाम पर ढेरों अमेरिकी कंडीशंस आएंगी, वो अलग। F15EX की जगह एडवांस्ड, सस्ते, कम मेंटेनेंस वाले और कम फ्लाइंग कॉस्ट पर आवर वाले फाइटर जेट्स जैसे MiG-35, ग्राइपिन आदि मौजूद हों तो उसी कैटेगरी के फाइटर जेट लेने का क्या फायदा जो हमारे पास इतनी बड़ी संख्या में पहले से हो। दोस्तों, ये थे आपके कुछ सवाल जिनके सटीक जवाब तलाशने के लिए मैंने जितना हो सका उतनी रिसर्च की, अलग अलग सोर्सेज से डिटेल कलेक्ट की, बुक्स, मैगजीन्स, ब्लॉग्स, रिव्यूज का सहारा लिया ताकि सटीक जानकारी दे सकूं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो कृपया कमेंट सेक्शन में जरूर रखें। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।